बात करेंगे आजकल की पांच बड़ी मूवीज अपडेट के बारे में। तो सबसे पहली और बड़ी खबर film the Kerala story को लेकर सामने आ रही है। दरअसल तमिलनाडु के बाद अब इस मूवी को वेस्ट बंगाल में भी बैन कर दिया गया है और इस फिल्म को अभी भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी का शिकार भी होना पड़ रहा है। मगर इन सब के बावजूद Kerala Story को मध्य प्रदेश के बाद अब उत्तर प्रदेश में भी टैक्स फ्री कर दिया गया है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस में कमाई के रिकॉर्ड भी बना रही है। बात करें दूसरी अपडेट के बारे में तो केवल तीस करोड़ के बजट में बनी फिल्म the Kerala story की कमाई की रफ्तार लगातार बढ़ रही है और पब्लिक द्वारा इसे काफी पसंद भी किया जा रहा है। दरअसल अपने पहले दिन इसने केवल आठ करोड़ की कमाई करी, दूसरे दिन ये आंकड़ा ग्यारह करोड़ तक पहुंचा और तीसरे दिन इसने सोलह करोड़ की कमाई करी। और अब जब लग रहा था कि शायद मंडे ट्यूसडे को इसकी कमाई की रफ्तार कम हो जाएगी, मगर ऐसा नहीं हुआ और मंडे ट्यूसडे को इसने दस ग्यारह करोड़ कमाई। और अगर इस फिल्म की कमाई ऐसी ही बढ़ती रही तो ये आराम से दो सौ करोड़ की कमाई कर लेगी और शायद कश्मीर फाइल्स की कमाई के रिकॉर्ड को भी तोड़ दे, क्योंकि आने वाले दिनों में इसकी कमाई की रफ्तार और बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तीसरी अपडेट प्रभास की मच अवेटेड फिल्म आदिपुरुष का ट्रेलर को लेकर है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कल नौ मई को इसका ट्रेलर रिलीज हुआ था और इसे सोशल मीडिया पर काफ़ी पसंद भी किया जा रहा है, क्योंकि पहले के मुकाबले इस बार आदिपुरुष का ट्रेलर देखने में काफ़ी अच्छा भी लगता है। भले ही थोड़ा बहुत कमियां अभी भी साफ दिखाई दे रही हैं, मगर फिर भी टीजर के मुकाबले वीएफएक्स को पहले से काफ़ी बढ़िया करा गया है। वैसे आपको आदिपुरुष का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट में बताना।
ये कहानी है रामायण की।
चौथी अपडेट अक्षय कुमार की फिल्म welcome 3 को लेकर सामने आ रही है। दरअसल कहा जा रहा है कि इस बार पार्ट थ्री में मिस इंडिया विनर नंदिनी गुप्ता की एंट्री हो गई है और वो welcome 3 में अक्षय कुमार के अपोजिट दिखेगी। फिल्म की शूटिंग कब से शुरू होगी इस बारे में तो अभी कोई अपडेट नहीं आई है, मगर इतना है कि शायद अगले साल से ही शूटिंग शुरू हो। और बात करें पांचवी बड़ी अपडेट के बारे में तो कहा जा रहा है कि शायद अब रणबीर कपूर अपनी सुपरहिट फिल्म Ye Jawani Hai Deewani के दूसरे पार्ट में दिख सकते हैं। जी हाँ, कहा जा रहा है कि ब्रह्मास्त्र को खत्म करने के बाद शायद मेकर्स इस फिल्म पर काम शुरू कर सकते हैं।